जब रिटेल इन्वेस्टर्स यूट्यूब पे आते हैं बेस्ट stocks फाइंड करने के लिए तो वहां पे यूट्यूब इन्फ्लुएंसर्स, फाइनेंशियल एजुकेटर्स या फिर न्यूज चैनल ऐसे महंगे महंगे stocks बताते हैं जो कि फंडामेंटली काफी अच्छे हैं, बहुत स्ट्रांग है फंडामेंटली, लेकिन उनके रेट चौबीस हजार, तेईस हजार। मैं यहाँ पे नेस्ले, श्री सीमेंट shares की बात कर रहा हूँ, या फिर बजाज फाइनेंस जो कि बहुत अच्छे shares हैं लेकिन साढ़े सात हजार रुपए के share हैं। तो रिटेल इन्वेस्टर थोड़ा हिचकिचाता है share खरीदने के लिए। देखो इंडिया में एक मिडिल क्लास की इनकम पचास साठ हजार के ऊपर जाती, मतलब एवरेज है ये, ठीक है। लोगों के यहाँ पे तीस चालीस हजार बीस हजार की सैलरी भी है, राइट। उसमें से चौबीस हजार का तुम share ही खरीद लोगे या फिर साढ़े सात हजार रुपए का पांच हजार रुपए का share खरीद लोगे तो कहीं ना कहीं चुभता है एक रिटेल इन्वेस्टर को। इस वीडियो में मैं इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूं। मैं आप लोगों को ऐसे स्टॉक बताने वाला हूं जो कि पांच सौ रुपए के अंदर, जी हाँ पांच सौ रुपए के अंदर आप उसमें निवेश कर सको, राइट। तो ये stocks ऐसे नहीं है कि फंडामेंटली बेकार हो, इन stocks के फंडामेंटल ऐसे रहेंगे जैसे श्री सीमेंट, बजाज फाइनेंस या फिर नेस्ले जैसे कंपनी, बड़े कंपनी जो भी multibagger large cap company बन चुकी है, इनके फाइनेंशियल्स ऐसे ही रहेंगे, राइट। तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर आप चैनल में नए आए हैं तो मैं आपसे विनती करूंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब मत करना जब तक आप आखिरी तक वीडियो को ना देखो, और अगर आपको वैल्यू मिले और नॉलेज मिले तब जाके आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना या फिर इस वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। और अगर आप ऑलरेडी सब्सक्राइबर हो, अगेन मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि इस वीडियो को आखिरी तक देखने के बाद ही लाइक करना, वरना कोई जरूरत नहीं लाइक करने की। इसी कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ते हुए एक और चीज आपको कहना चाहता हूं कि आपको हर एक मिनट में कुछ ना कुछ मैं सिखाने की कोशिश करूंगा, राइट। जो भी मैं टर्म्स बताऊंगा उसे एक्सप्लेन करूंगा ब्रीफली, हर एक टर्म को एक्सप्लेन करूंगा और ऐसे दस फाइनेंशियल रेशियोज इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं जो आप लोगों को ऐसा डिटेल इन्वेस्टर पता ही होना चाहिए। आपको ये रेशियो ढंग से समझना चाहिए, आप स्किप करके मत देखिएगा वीडियो को। बहुत लोग ये करते हैं, चाहे तो स्पीड बढ़ा लीजिए, वन पॉइंट फाइव एक्स कर दीजिए, लेकिन इस वीडियो को एंड तक देखना, दस रेशियो को समझना। अगर आपने जंबल कर दिया, जो मैं सातवां रेशियो बता रहा हूं आपने तीन में अप्लाई कर दिया, दूसरे रेशियो को दस में अप्लाई कर दिया, तो मामला बिगड़ जाएगा, पैसे कहीं के कहीं लग जाएंगे, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पे यूज करने वाला हूँ टिकर टेप वेबसाइट का। तो टिकर टेप में जब आप आओगे, पहली चीज आपको ये करना है, you have to go to stock screener. आपको स्टॉक स्क्रीनर में जाना है, ओके। यहाँ पे आपको चार हजार पांच सौ अट्ठाईस कंपनी मिल जाएंगे जो कि एनएसई में लिस्टेड है, राइट। अब अगर हमें पांच सौ रुपए की कंपनीज फाइंड करने हैं, ऐसे stocks फाइंड करने हैं जो कि फंडामेंटली अच्छे हो, तो हम बिल्कुल ये चाहते हैं कि वो सारे कंपनीज एटलीस्ट निफ्टी पांच सौ के अंदर हो, ठीक है। क्या करना है, यहाँ पे स्टॉक यूनिवर्स में जाना है और आपको यहाँ पे निफ्टी पांच सौ क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे निफ्टी के पहले के पांच सौ कंपनी आ गए हैं। अब हमें ऐसी कंपनी चाहिए जो कि पांच सौ रुपए से कम हो, राइट। तो यहाँ पे हम लोग क्लोज प्राइस में आएंगे और यहाँ पे हम लोग जीरो टू फाइव हंड्रेड कर देंगे, अब ये सारी कंपनीज पाँच सौ रुपए से कम की है। पहला पैरामीटर हम लोग अप्लाई करने वाले हैं रेवेन्यू ग्रोथ। देखो किसी भी कंपनी में माल बिकना चाहिए, सामान बिकना चाहिए, अगर सामान ही नहीं बिक रहा तो फिर वो कंपनी क्या कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे रेवेन्यू ग्रोथ लेंगे फाइव इयर्स का। मैं सारे के सारे पैरामीटर्स लॉन्ग टर्म लेने वाला हूं, एटलीस्ट पांच साल, एटलीस्ट पांच साल का आपके पास पैरामीटर होना चाहिए। एक या दो साल का मैं नहीं ले रहा क्योंकि हो सकता है कि उस टाइम पे उस सेक्टर के कुछ ऐसे न्यूज हमें मिले जिससे कि वो सेक्टर बढ़ गया और हमें ये दिख रहा है कि ये वाला सेक्टर अब बढ़ रहा है। ऐ-, ऐसे हम लोग एनालाइज नहीं करेंगे, हमको एटलीस्ट पांच साल का एवरेज तो चाहिए ही चाहिए, राइट। तो हम लोग यहाँ पे five year historical revenue growth करेंगे। अब क्या नंबर चाहिए हमें, एटलीस्ट दस परसेंटेज, टेन परसेंटेज से हर साल कैगर कंपाउंडेडली उसका माल सामान बिकना चाहिए, रेवेन्यू होना चाहिए कंपनी के पास, राइट। अगला पैरामीटर है प्रॉफिट मार्जिन। अगेन रेवेन्यू हो रहा है, सेल हो रही है, सामान बिक रहा है, but as a share holder हमें प्रॉफिट देखना है, कंपनी कितना प्रॉफिट निकाल पा रही है सेल से, राइट। तो यहाँ पे हम लोग फाइव इयर्स अगेन लेंगे। तो नेट प्रॉफिट मार्जिन, यहाँ पे मैं नेट प्रॉफिट मार्जिन लूंगा, साथ में एक साल का नेट प्रॉफिट मार्जिन भी लूंगा। अब आप बोलोगे कि ये एक साल का क्यों लिया, क्योंकि मुझे ये देखना है कि लास्ट एक साल में कंपनी के साथ कुछ मिस हैपनिंग तो नहीं हुई, लास्ट के क्वार्टर्स में कुछ ऐसे न्यूज तो नहीं आए या फिर ऐसे नंबर्स तो नहीं है प्रॉफिट मार्जिन में जिससे कि हमें दिक्कत हो जाए, राइट। तो हम लोग सतर्क रहे, हम लोग यहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन लेंगे with five years net profit margin. So यहाँ पे मैं यहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन भी अप्लाई कर देता हूँ और दोनों का मैं यहाँ पे टेन परसेंटेज रखूंगा, राइट। एटलीस्ट हर साल टेन परसेंटेज हमें यहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन दे, फाइव इयर्स में नेट प्रॉफिट मार्जिन हमें टेन परसेंट का मिला होना चाहिए, ठीक है। ऑलराइट, अब ये तीन रेशियो को अप्लाई किया मैंने, और उसके बाद मुझे उनतीस कंपनी मिल चुके हैं, राइट। कौन कौन सा किया है, revenue, five years revenue, five years net profit margin और net profit margin. Next parameter है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, कंपनी कैसे रिटर्न आए हैं अपने ही इन्वेस्टमेंट्स में, ठीक है। सो यहां मैं रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट फाइंड कर लेता हूं। ओके, तो five year return on investment लेंगे हम लोग और कितना परसेंटेज रखेंगे, हम रखेंगे टेन परसेंटेज। ऑलराइट, तो उन्नीस कंपनी हमें मिल चुकी हैं जो कि पांच सौ रुपए से कम है, जिनका रेवेन्यू ग्रोथ अच्छा है, नेट प्रॉफिट मार्जिन अच्छा है, फाइव ईयर वाला नेट प्रॉफिट मार्जिन भी अच्छा है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट भी अच्छा है। जाके खरीद ले share सब? नहीं, हम लोग जितना तोड़ सकते हैं फंडामेंटली उतना तोड़ने की कोशिश करेंगे और बेस्ट कंपनी फाइंड करने की कोशिश करेंगे जो कि पांच सौ रुपए से कम के हो। अगर अभी तक आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो अब आप चाहे तो लाइक कर सकते हैं इस वीडियो को और कमेंट में मुझे ये बता सकते हैं कि क्या आपको अच्छा लग रहा है अभी तक वीडियो में। ओके, नेक्स्ट पैरामीटर में जाते हैं जो कि रिटर्न ऑन इक्विटी। आपने सारी चीजें अच्छी कर ली है, लेकिन अपने शेयर होल्डर्स को अगर आप रिटर्न ऑन इक्विटी नहीं दे पा रहे, उनको रिटर्न नहीं दे पा रहे, तो क्या ही फायदा, हम लोग क्यों ही इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है। तो रिटर्न ऑन इक्विटी फाइव इयर्स, अब मैं यहाँ पे नंबर लेने वाला हूं पंद्रह परसेंटेज के ऊपर। अभी पंद्रह परसेंटेज क्यों आया, देखो इंडेक्स फंड के जो रिटर्न होते हैं वो एवरेज आउट करके पंद्रह परसेंट आ जाते हैं लॉन्ग टर्म में, राइट। अगर मुझे पंद्रह परसेंटेज तक चाहिए तो मैं इंडेक्स फंड में निवेश करूंगा और खुश रहूंगा। बट हम लोग ऐसे कंपनी फाइंड करने की कोशिश कर रहे हैं जो कि पाँच सौ से कम के हो, बट उनके रिटर्न प्रोबेबिलिटी और या फिर रिटर्न का जो इन्होंने हिस्ट्री दी है वो पंद्रह परसेंटेज के ऊपर हो, राइट। नेक्स्ट पैरामीटर में चलते हैं जो कि एक डबल स्वॉर्ड है और नेक्स्ट पैरामीटर का नाम है डिविडेंड यील्ड। अब ये डबल स्वॉर्ड कैसे है? बहुत सारी कंपनीज अपने शेयर होल्डर्स को खुश करने के लिए ज्यादा डिविडेंड पे आउट करती हैं। यूजुअली सरकारी कंपनीज होती हैं, वो अपने शेयर होल्डर्स को खुश रखने के लिए पांच, छह, इनफैक्ट दस दस परसेंटेज तक का डिविडेंड यील्ड दे देती हैं, जिससे कि उनके शेयर होल्डर्स खुश रहें। बट हम लोग क्या चाहते हैं? हम लोग ऐसी कंपनी चाहते हैं जिनको अपने ही कंपनी में विश्वास हो, वो डिविडेंड देने के बजाय वो अपने कंपनी में इन्वेस्ट करे, प्रॉफिट लेकर आए और इक्विटी shares के दाम बढ़ाए। हम लोग ऐसी कंपनी चाहते हैं जो कि ग्रोथ पे फोकस करे, ना कि एक खुश करने के लिए, एक अपने इन्वेस्टर को खुश करने के लिए कोशिश करे, ठीक है। और हम लोग यहाँ पे डिविडेंड का यूज करेंगे अपने ही सेक्टर के मुताबिक। मतलब क्या कि जो share है अपने ही सेक्टर की जो एवरेज share है उससे एक परसेंटेज कम हो, राइट। तो यहाँ पे जाएंगे हम लोग dividend yield versus sub sector, right. और हम लोग ये कोशिश करेंगे कि एक परसेंटेज से कम हो। सो वन, इसका मतलब ये है कि ये कंपनीज डिविडेंड कम दे रही है, अपने ही बिजनेस में री इन्वेस्ट करके कंपनी को बढ़ा रहे हैं और अपने शेयर होल्डर से इक्विटी को बढ़ा रही हैं, राइट। तो यहाँ पे ग्यारह कंपनीज हमें मिल चुकी हैं। अब जाके ग्यारह कंपनी तो खरीद ले, बिल्कुल भी नहीं, हम लोग इसको और तोड़ेंगे, राइट। अब हम लोग नेक्स्ट पैरामीटर में जाएंगे जो कि है डेट टू इक्विटी। अब इसका मतलब क्या है, जो लोग नए हैं उनको बता दूं फटाफट मैं। डेट मतलब कि कर्जा, कितना कंपनी ने कर्जा लिया है अपने ही कंपनी को बढ़ाने के लिए इक्विटी के मुताबिक। यूजुअली ये दो का रेशियो से कम होना चाहिए, तो हम लोग वही फाइंड करेंगे। और आपको पता है जो कंपनी ज्यादा कर्जा ले लेती है, डेट ले लेती है, उनकी हालत क्या हो जाती है, हमने लास्ट के छह महीने में देख लिया। तो डेट टू इक्विटी हम लोग लेंगे दो परसेंटेज, राइट। तो दो परसेंटेज का हमें डेट टू इक्विटी हमें चाहिए। तो पांच कंपनी यहाँ पे आ चुकी हैं। अब यहाँ पे हमें पांच shares मिल चुके हैं जो कि टॉप 500 कंपनीज में आते हैं, जिन जो पांच सौ रुपए से कम के हैं, जिनका रेवेन्यू अच्छा है, प्रॉफिट अच्छा है, नेट प्रॉफिट अच्छा है, आरओआई अच्छा है, आरओई अच्छा है, डेट टू इक्विटी, इक्विटी भी अच्छा है, डिविडेंड यील्ड वर्सेस सब सेक्टर भी अच्छा है, सब कुछ अच्छा लग रहा है। क्या आप जाके खरीद ले? बिल्कुल भी नहीं। अब इसको वैल्यूएशंस और चेक करना पड़ेगा, राइट। तो हमें ये चेक करना है वैल्यूएशंस में कि अपने ये 52 वीक हाई से कितना दूर है, ओके। सो अगर हम लोग इसको अप्लाई करें तो आप देख सकते हैं कि Bharat electronics, uh, 52 वीक हाई से ऑलमोस्ट पास में ही है, इंद्रप्रस्थ गैस भी 5.75, sumitomo chemical तीस परसेंटेज दूर है और ब्राइटकॉम ग्रुप 120 परसेंटेज दूर है अपने ही ऑल टाइम हाई से, राइट।
क्योंकि ये हाई लेवल पे तो इसका मतलब ये नहीं कि बहुत ज़्यादा महंगे हैं, हमें इसको और चेक करना पड़ेगा विद पीई रेशियो। ओके, तो यहाँ पे मैं दो पैरामीटर्स में यूज करूंगा पीई रेशियो, तो खुद कंपनी का पी रेशियो और सेक्टर का पी रेशियो, राइट। अब पी ऑफ भरत इलेक्ट्रॉनिक्स है 30, सेक्टर का पी है 26, तो थोड़ा सा प्रीमियम है यहाँ पे भरत को मिल रहा है। फंडामेंटल्स काफी अच्छे हैं, तो मार्केट ने ऑलरेडी इसको थोड़ा प्रीमियम रखा है। सिमिलरली विद आईजीएल गैस, 20 का पी चल रहा है आईजीएल का, बट हमें पता है कि ये मार्केट एक मोनोपोली कंपनी है दिल्ली एनसीआर में गैस डिस्ट्रीब्यूशन में। sumitomo chemical का 4120, तो वैल्यूएशन थोड़ा हाई लग रहा है। अगेन ये आपको चेक करना पड़ेगा। कंपनीज काफी अच्छी लग रही है, 5 कंपनीज तुरंत मत खरीद लेना, आपको खुद के एनालाइज करना है। I am not a SEBI registered person, ये मेरे खुद के ओपिनियन और ये एजुकेशन चैनल है, राइट। अभी आपको क्या करना है अगला, आपको खुद इन कंपनीज के बारे में जानना है, पहचाने कंपनीज क्या है, क्या करती है और उनके फ्यूचर एस्पेक्ट्स क्या है। आपको यूट्यूब पर जाके इनके मैनेजमेंट टीम के वीडियोस देखने हैं और चेक करना है। और अगर आपके पास टिकर टेप प्रो आपने कब बाय किया हुआ है तो आप जाके इनका नीचे यहाँ पे एनालिस्ट ओपिनियंस होते हैं, तो यहाँ पे नो रेड फ्लैग आपको दिख रहा है भरत में, राइट। यहाँ पे ब्राइटकॉम को मैं चेक कर रहा था, ब्राइटकॉम में एक यहाँ पे नेगेटिविटी है, the stock has a moderate number of red flags. तो आप देख सकते हो कि ब्राइटकॉम में रेड फ्लैग्स है। अब रेड फ्लैग्स क्या है एक बार चेक कर लेते हैं। जीएसएम मतलब कि ये कंपनी में बहुत ज्यादा उछाल और गिराव होता है तो स्टॉक मैनिपुलेशन हो सकता है। तो these things you have to see, right. आपको इस चीज़ खुद से चेक करनी है। तो आई होप आपको ये वीडियो एजुकेशन लगा, अपने खुद एनालिसिस करिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए इस वीडियो को, कमेंट में मुझे बताइए क्या आपको अच्छा लगा। इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ जिनको उनको एजुकेशन मिले और वो इन रेशियोज को अप्लाई करके अपने लिए बेस्ट stocks फाइंड कर सके। अगर आप नए हैं इस चैनल में तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Will see you next video. Till then you go and earn freedom.